हेलो गाइस, तो इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं IGNOU के जून 2024 टर्म एग्जामिनेशन की TENTATIVE DATE SHEET के बारे में। IGNOU ने फाइनली उसे रिलीज कर दिया है ओडीएल मोड के STUDENTS के लिए। IGNOU दो तरह से प्रोग्राम ऑफर करती है। पहला ODL mode open distance learning, जो IGNOU का ट्रेडिशनल माध्यम है। दूसरा आईओपी IGNOU ऑनलाइन प्रोग्राम, जिसका DATESHEET अभी आना बाकी है, जब आएगा तो मैं अपडेट कर दूंगा। तो ये जो DATESHEET जारी की गई है ये सभी विद्यार्थियों के लिए है, अलग से कोई DATESHEET नहीं आती। यानी कि मेरा कहने का मतलब यह है कि जो जिसकी बैक लगी है, जिनका फ्रेश EXAM है, first year, second year, third year, सभी की एक साथ, चाहे मास्टर हो चाहे बैचलर हो, चाहे सर्टिफिकेट, डिप्लोमा, सभी के लिए एक साथ DATESHEET, combined DATESHEET release की जाती है। IGNOU की कोई अलग से DATESHEET नहीं आती है। तो काफी लोग कंफ्यूज रहते हैं कि मेरी DATESHEET कब आएगी, तो ये कंबाइंड DATESHEET है, कोई अलग से DATESHEET नहीं आती है। हाँ, आपका हॉल टिकट अलग अलग आता है, लेकिन ये DATESHEET जो आती है वो कंबाइंड आती है सबकी एक साथ में। तो ये कंफ्यूजन सबसे पहले क्लियर कर लीजिएगा। सभी लोगों को इसी DATESHEET में से अपना डेट एंड टाइमिंग देखना है, कब EXAM है आपका, फर्स्ट मीटिंग है या सेकंड मीटिंग है, इसी में से पता चलेगा आपको। तो ये DATESHEET आप डायरेक्टली इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन से डाउनलोड कर सकते हैं या फिर मेरे Telegram चैनल से डाउनलोड कर सकते हैं। और चैनल पे पहली बार आए हैं, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस कर लीजिएगा ताकि कोई भी लेटेस्ट अपडेट आपसे मिस ना हो। तो इस DATESHEET के बारे में बात कर लेते हैं, क्या लिखा गया है सबसे पहले कि जो EXAM फॉर्म है जो भरा जाएगा जून 2024 टर्म एग्जामिनेशन के लिए, अभी शुरू किया जाएगा जल्द ही, उसके लिए यहाँ पे बोला गया है। प्रोग्राम की वैलिडिटी होनी चाहिए, आपकी प्रोग्राम की वैलिडिटी अगर ओवर हो गई है तो आप जो है ये DATESHEET आपके किसी काम की नहीं है और EXAM फॉर्म वगैरह नहीं भर पाएंगे। ये सारी चीज़ें बोली गई हैं कि अपनी कोर्स की वैलिडिटी वगैरह चेक कर लीजिएगा, ठीक है, और असाइनमेंट वगैरह सबमिट किया है कि नहीं आपने, वो चेक करने के लिए बोला कि असाइनमेंट वगैरह जरूर सबमिट कर दें। कुछ जो एग्जाम्स होते हैं वो क्लैश करते हैं किसी किन्हीं कारणों की वजह से, जो मेंशन किया गया, जैसे कि 1 से 6 ग्रुप पुराने प्रोग्राम्स में होते थे, नए प्रोग्राम्स में ग्रुप वाइज सब्जेक्ट्स हैं। हालांकि कंबाइंड DATESHEET जारी की जाती है, इस वजह से कई बार, अ, जो है, अ, मिस्टेक हो जाती है कि सेम ग्रुप के EXAM जो है फ्रेश EXAM के, अ, जो है डेट्स क्लैश कर जाते हैं, किसी कारणवश हो सकता है कुछ मिस्टेक हो जाए, तो वो चेक करने के लिए बोलते हैं आप लोग कि आपका फ्रेश EXAM क्लैश नहीं होना चाहिए, तो उसके लिए बोला गया है। और यहाँ पे देख लीजिएगा, अगर कोई मिस्टेक इस तरीके से मिलती है आपको तो आप रिपोर्ट कर सकते हैं 28 फरवरी तक, जो कि 4 दिन बाद ही है। DATESHEET at IGNOU dot A C dot in पे आप यहाँ पे ईमेल करिएगा। यहाँ पे serial number, enrolment number, program क्या है आपका और कौन कौन से कोड आपके same session and date time पे पड़ रहे हैं, तो वो आप ईमेल कर दीजिएगा उनको। और कुछ प्रोग्राम्स ऐसे होते हैं जो ओ एम आर बेस्ड होते हैं, उन पहले ही बता दिया गया यहाँ पे, वो देख लीजिएगा। और इनकी भी DATESHEET में अभी डेट मिल जाएगी जब आप सर्च करोगे, लेकिन यहाँ पे पहले ही बता दिया जाता है कि ये ओ एम आर बेस्ड प्रोग्राम होने वाले हैं आपके, ठीक है। कुछ प्रोग्राम ओ एम आर बेस्ड हुआ करते थे बट उन्हें अब डिस्क्रिप्टिव कर दिया गया है, तो ये यहाँ पे पांचवें नंबर पॉइंट पे मेंशन कर दिया गया है। अब यहाँ पे ग्रुप्स मेंशन किए गए हैं। छठवें नंबर पॉइंट पे मैं एक चीज बता दूं कि अगर आप बैक का पेपर दे रहे हैं या फिर आप जो है गैप ईयर है, बीच में आपने EXAM छोड़ दिया था, तो हो सकता है इस केस में आपका EXAM क्लैश हो जाए, तो वो IGNOU क्लैश नहीं मानती है। फ्रेश EXAM दे रहे हैं, सेम ग्रुप के सब्जेक्ट एक साथ लिए हुए हैं तो दिक्कत हो सकती है, तो वो सारी चीजें क्लैश नहीं मानी जाती हैं IGNOU की तरफ से। अगर आपका अलग अलग ग्रुप का है, ठीक है, अलग अलग ग्रुप आपका आप EXAM दे रहे हैं और फ्रेश दे रहे हैं, अगर वो क्लैश होता है तो इस केस में आप रिपोर्ट करने के लिए ऊपर वाली ईमेल का यूज कर सकते हैं, फॉर्मेट का यूज कर सकते हैं। सेम उसी प्रकार से नए वाले प्रोग्राम्स जो अभी सीबीसीएस के हैं उसमें भी इसी तरीके से ग्रुप वाइज सब्जेक्ट्स निर्धारित किए गए हैं, तो उसको भी आप चेक कर लीजिएगा। कितने सारे प्रोग्राम्स के EXAM इस बार हो रहे हैं, यहाँ पे लिस्ट मेंशन किया गया है। अब नीचे आता है आपका TENTATIVE DATE SHEET। 1 जून 2024 से सैटरडे से आपका EXAM स्टार्ट हो रहा है, ठीक है। यहाँ पे डेट और डे मेंशन किया गया। पहले कॉलम में मॉर्निंग सेशन है और दूसरे कॉलम में आपका जो है यहाँ पे इवनिंग सेशन मेंशन किया गया है। तो मॉर्निंग सेशन आपका 10 से 1 के बीच होता है और इवनिंग सेशन होता है 2 से 5 के बीच। मैनुअली आपको पेन एंड पेपर लेके अपने डेट एंड TIME को लिखना पड़ेगा कब कब आपका EXAM है। हालांकि ये TENTATIVE DATE SHEET है, कई बार इसे जो है रिवाइज किया जाएगा, पहले मैं बता दे रहा हूँ। ड्रास्टिक चेंज नहीं होता है, बहुत ज्यादा चेंज नहीं होता, माइनर चेंजेस किए जाते हैं, तो बिल्कुल भी घबराने की जरूरत नहीं है, क्योंकि बहुत सारे जो है वर्किंग प्रोफेशनल होते हैं, बहुत सारे डिफेंस पर्सनल होते हैं, तो उनको पहले ही डेट चाहिए होता है। हालांकि पहली बार में इसे इस तरीके से बनाया जाता है कि उसमें कोई आगे ज्यादा चेंजेस ना करना पड़े, लेकिन कई बार कुछ चेंजेस करने पड़ते हैं जो है जब आप रिपोर्ट करते हैं कि बहुत ज़्यादा क्लैश हो रहा है EXAM वगैरह, तो इस, इस केस में ये TENTATIVE DATE SHEET रिवाइज किया जाता है, आगे पीछे किया जाता है कुछ रीजन्स की वजह से, तो वो बहुत ज़्यादा चेंजेस नहीं होते हैं इसमें। इस हिसाब से अपना DATESHEET बना लीजिए, क्योंकि बहुत सारे लोगों को छुट्टी वगैरह के लिए अप्लाई करना पड़ता है। पहले से अगर डेट DATESHEET वगैरह नहीं रहती, डेट्स पता नहीं होते कब आपके EXAM पड़ने वाले हैं, तो छुट्टी वगैरह में डिफेंस में दिक्कत होती है, तो ये पहले इसीलिए जारी किया जाता है। तो यहाँ पे आपको सर्च करना है, मान लीजिए आपका एमएसओ प्रोग्राम है, एमएसओ जैसे यहाँ पे देख पा रहे हैं, तो एमएसओ आपके फर्स्ट डे में ही है और मॉर्निंग सेशन में है, डे क्या है सैटरडे। इसी तर, इस तरीके से आप सर्च कर सकते हैं। कंट्रोल एफ करेंगे, यहाँ पे अपने प्रोग्राम को लिखेंगे, जैसे एमएचडी लिख देते हैं हम, एमएचडी लिखेंगे तो एमएचडी प्रोग्राम है, एमएचडी के हिसाब से कोड भी मिल जाएगा। देखिए एमएचडी टू, एमएचडी टू आपका पाँच छः दो हजार चौबीस को है, वेडनेसडे को मॉर्निंग सेशन में, ये मॉर्निंग वाला कॉलम है। तो आप इस तरीके से आप सभी सब्जेक्ट सर्च कर लीजिए, यहाँ पे सब्जेक्ट कोड को सर्च करके अपना डेट एंड TIME लिख लीजिए, किस किस डेट को आपका EXAM है, मॉर्निंग में है, इवनिंग में है। इस तरीके से बैक के STUDENT हैं, फ्रेश STUDENT सभी के लिए। और प्रैक्टिकल्स के लिए बोला गया है जो प्रैक्टिकल बेस्ड प्रोग्राम होते हैं उनके जो नोटिफिकेशन है वो आपका रीजनल सेंटर जारी करेगा। तो उसके लिए आप जब EXAM फॉर्म भरोगे तो प्रैक्टिकल की फीस भी यहाँ पे उसी TIME आप भर दीजिएगा। शेड्यूल वगैरह जो है आपका रीजनल सेंटर जारी करेगा, तो अपने रीजनल सेंटर की वेबसाइट देखते रहिएगा। प्रैक्टिकल जनरली जो है आपके एग्जामिनेशन के बाद होते हैं, तो प्रैक्टिकल बेस्ड प्रोग्राम वाले STUDENT प्रैक्टिकल की फीस भर जरूर दीजिएगा, बट अपने रीजनल सेंटर के टच में रहिएगा, स्टडी सेंटर के टच में, ताकि वहाँ पे आपको शेड्यूल मिल जाए। उसके लिए यहाँ पे मेंशन किया गया है। ज्यादा कुछ नहीं है इसमें, आप देख लीजिए, अभी नोट कर लीजिए। जब जब रिवाइज होगा मैं अपडेट कर दूंगा। यहाँ पे रिवाइज भी मेंशन कर दिया जाएगा। बीस फरवरी को इसे रिलीज किया गया है, आगे जब भी रिवाइज होगा वहाँ पर डेट चेंज हो जाएगी। तो ये एक इंपॉर्टेंट अपडेट था कि आप टेंटेटिव डेट के हिसाब से अपना जो है तैयारी करना स्टार्ट कर दें और EXAM की प्रिपरेशन करना शुरू कर दें, अपनी छुट्टी वगैरह का मैनेज कर लें, इसलिए टेंटेटिव DATESHEET पहले ही जारी किया जाता है। तो आप नोट करें और कोई सवाल है तो कमेंट बॉक्स में लिख के पूछ सकते हैं। तो चैनल पर पहली बार आए चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस कर लीजिए। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नए अपडेट के साथ, तब तक के लिए नमस्कार, धन्यवाद।